और कैसे हो आप से मैं आ चुका हूँ COD Mobile की एक और नहीं वीडियो के साथ नियू अपडेट आ चुका है और Gunsmith में बाईो कुछ नियू फीचर एड़ किये गए हैं कौन कौन से वो फीचर हैं और क्या क्या हमें बाईो उनका benefit होगा पूरा इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इसलिए वीडियो को पूरा वाच जरूर करना और अगर चैनल पर नए आए हो तो जल्दी से बाईो सब्सक्राइब कर देना तो सबसे पहले चलते हैं बाईो लोड आउट पर और यहां पर हम लोड आउट पर आच चुके हैं और आप देख सकते हो बाईो सबसे नीचे तीन न्यू आप्शन आए हुए हैं एक है बाईो बलब लग रहा है एक कौपी सा है और एक टिक मार्क का है क्या क्या इनका use है मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले टिक मार्क का use क्या है आप यहां पर देख सकते हो लोड आउट लिखा हुआ है यहां पर आप कोई भी नाम को चेंज कर देना और टिक मार्क से बाईो सिलेक्ट कर लेना वो नाम चेंज हो जाएगा और दूसरा है बाईो copy loadout जानी के मैं आपको बताता हूँ यह कैसे काम करता है मेरे पास भाईो अभी M4 का loadout है और मैं इस पर okay करूँगा यह पहले वाले में है first में है M4 का loadout और मुझे दूसरे में भी M4 का loadout चाहिए तो मैं दूसरे पर click कर दूँगा तो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ कि अपना loadout copy हो चुका है और second number पर भी भाईो M4 आ चुका है यह है इसका और चलते हैं next पर यह है भाईो weapon set recommendation यह अगर आप game में new आये हो तो भाईो इस feature को जरूर use करना भाईो यह game आपको खुद बताएगा कि कौन सा weapon आपके लिए best है यहाँ पर आप देख सकते हो mid to long range assault यह है भाईो M4 close range SMG RGUS 79U post up LMG जो best guns है न उस time पर हो गी भाईो वो आपको बताएगा उसको आप select कर सकते हो sneak shotgun यह देख सकते हो instant kill sniper DLQ33 यहाँ से आप equip कर सकते हो इनको किसी जिस भी load out पर आपको चाहिए वहाँ से select कर लेना जाने के भाईो मुझे चाहिए first number पर और आप देख सकते हो जो first number खा load out है मेरा वो change हो चुका होगा यह देख सकते हो आप यह भाईो feature अगर आप game में new हो तो आपको बहुती फाइदा होगा इनका इनको जरूर यूज करना और अगर वीडियो पर नए आए हो चैनल पर नए आए हो तो जल्दी से बाईो subscribe कर देना मिलेंगे next वीडियो पर ओके बाई